हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं अपने chapter number 5 admission of partner के नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 59 से बेटा। देखिए क्वेश्चन नंबर 59 में क्या बोला है, given below is the balance sheet of A and B who are carrying on partnership business on 31st March 2021. A and B share profit and losses in the ratio two ratio one. अब देखिए इनकी Balance Sheet में क्या है, तो इनकी Balance Sheet में ऐसा कोई भी कंपोनेंट नहीं है जो कि Partners के बीच में डिस्ट्रीब्यूट होना हो, ना तो लाइबिलिटी साइड पर है और ना ही एसेट साइड पर है। तो देखिए आगे क्या बोला है इस क्वेश्चन में। C is admitted as partner on 1st April 2021 on the following terms. देखिए क्या क्या terms है, ये पांच तरह की terms हमें दे रखी है बेटा। C will bring 1 lakh as his capital and 60,000 as his share of goodwill for 1/4 share in the profit. तो चलिए यहाँ पर हमें चीजें क्लियर हो गई हैं, अमाउंट पता चल गया। Plant is to be appreciated to rupees one lakh twenty thousand and the value of building is to be appreciated by 10%. Stock is found overvalued by 4000, तो overvalued है तो इसको हमें कम करना पड़ेगा। A provision for doubtful debt is to be created at 5% of sundry debtors. Creditors were unrecorded to the extent of 1000. तो ये सारी की सारी चीजें जो हमें दे रखी हैं, इसमें मैक्सिमम चीजें बेटा हमारे Revaluation Account से रिलेटेड है। Pass the necessary journal entries, prepare the revaluation account and partners capital account and show the balance sheet after the admission of C. तो चलिए यहाँ पर आपको चारों काम करने हैं, Journal entry भी बतानी है, Revaluation Account भी बनाना पड़ेगा, capital account भी दिखाना है और Balance Sheet को भी अपडेट करना है। तो चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को किस तरह से करना है बेटा। तो बच्चे क्वेश्चन नंबर 59 में सबसे पहले हम लोग Journal entries को पास कर लेते हैं। देखिए Journal entries में मैंने आपको बताया था कि सबसे पहला काम आपको क्या करना है, जो भी हमारा पार्टनर पैसा लेकर के आ रहा है, नया पार्टनर, हम पहले उसकी एंट्री कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारे पास बैंक अकाउंट अपडेट हो जाएगा, तो bank account will be debited. ठीक है, कितना अमाउंट लेकर के आ रहा है चलो देख लेते हैं। एक तो वो लेकर के आ रहा है बेटा सी अपना capital अकाउंट, तो सीज capital अकाउंट में 1 लाख रुपीज आ रहा है बेटा, 1 लाख रुपए लेकर के आ रहा है वो, एंड प्रीमियम फॉर goodwill आ रहा है बेटा, प्रीमियम फॉर goodwill अकाउंट, और ये हो रहा है बेटा 60,000 रुपीज का। तो कुल मिलाकर के हमारे पास 1,60,000 रुपीज हमारे बैंक में डेबिट हो जाएगा और यहाँ पर आपकी इसकी नरेशन हो जाएगी। बेटा आपको ये जब Journal entries करनी है तो वो पूरे प्रॉपर फॉर्मेट में करनी है। पूरी जर्नल एंट्री का जो फॉर्मेट होता है 5 कॉलम्स का, आपको प्रॉपर उसी में आपको ये Journal entries करनी है। मैं आपको सिर्फ एक्सप्लेन करने के लिए यहाँ पर लिख रहा हूँ। चलिए, तो ये हो गई हमारी फर्स्ट एंट्री बेटा। सेकेंड एंट्री में आपको इस प्रीमियम फॉर goodwill को डिस्ट्रीब्यूट करना है। अब प्रीमियम फॉर goodwill को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, प्रीमियम फॉर goodwill अकाउंट को यहाँ पर आप डेबिट कर देंगे, जिसकी वैल्यू है 60,000 रुपीज की। अब इसको डिस्ट्रीब्यूट किसमें करेंगे, डिस्ट्रीब्यूट करेंगे इनके सेक्रीफाइसिंग रेशियो में। अब इनका सेक्रीफाइसिंग रेशियो देखो क्या है, अगर आप क्वेश्चन में देखेंगे बेटा तो यहाँ पर इनका जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो था वो टू रेशियो वन था बेटा। इस टू रेशियो वन में अब आपको यहाँ पर कहीं पर भी नहीं बताया गया कि इनका नया प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या होगा या इनका स्पेसिफिकली सेक्रीफाइस क्या होगा। तो उस केस में जब हमें नए पार्टनर का शेयर दे रखा हो, जो कि इस क्वेश्चन में वन फोर्थ दे रखा है, तो इनका एग्जिस्टिंग शेयर ही इनका सेक्रीफाइसिंग बन जाएगा। तो यानी टू रेशियो वन में आपको ये अमाउंट अब इनको डिस्ट्रीब्यूट करना होगा। तो इस केस में हमें A's capital account, A's capital account and B's capital account, और बी के capital अकाउंट में हम लोग यहाँ पर अमाउंट ट्रांसफर कर देंगे 40,000 एंड 20,000। बस बच्चे ये हो गया हमारा प्रीमियम फॉर goodwill का भी ट्रीटमेंट। अब देखिए, अब आगे की बातें शुरू करते हैं। अब अगर आप यहाँ पर पॉइंट बाय पॉइंट चलें तो हमने अभी तक फर्स्ट पॉइंट को यहाँ पर डील कर लिया है, जिसमें 1 लाख रुपीस का capital आया था और 60,000 रुपीस का goodwill आया था। इसका तो हम लोगों ने ट्रीटमेंट कर लिया। नेक्स्ट बोल रहा है plant will be appreciated to rupees one lakh twenty thousand. अब आपका प्लांट 1,20,000 रुपये अप्रिशिएट हो जाएगा। अभी जो इसकी वैल्यू है प्लांट की देखें तो अभी जो हमारी प्लांट की वैल्यू है वो 1 लाख रुपीस है, ठीक है। और अब ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, ये वैल्यू हो जाएगी 1,20,000। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं आपको 20,000 रुपीस का गेन मिल रहा है बेटा प्लांट के अंदर, 20,000 रुपीस का गेन मिल रहा है प्लांट के अंदर। साथ ही साथ value of building to be appreciated by 10%, और building की वैल्यू भी 10% से बढ़ जाएगी। और यहाँ पर building की वैल्यू देखें तो 1,50,000 रुपीज है। ये देखिए 1,50,000 रुपीज building की वैल्यू है, तो इसमें अगर 10% बढ़ा देंगे तो यानी 15,000 रुपीज का यहाँ पर आपको इंक्रीज मिल रहा है। तो सबसे पहले हम लोग इसी एंट्री को कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्योंकि हमारे पास रिवैल्यूएशन का प्रॉफिट हो रहा है, तो इस थर्ड एंट्री में क्या आ जाएगा, आपका जो प्लांट है बेटा, प्लांट, तो प्लांट अकाउंट हमारा यहाँ पर डेबिट हो रहा है 20,000 रुपीज से, जो कि अभी हम लोगों ने देखा कि 20,000 रुपये से बढ़ रहा है। और building अकाउंट यहाँ पर आ जाएगा building, और building अकाउंट को यहाँ पर डेबिट करना है आपको 15,000 रुपीज से। 15,000 रुपीज से building की वैल्यू बढ़ रही है टू रिवैल्यूएशन। रिवैल्यूएशन का हमारे पास यहाँ पर ये प्रॉफिट है बेटा, तो Revaluation Account में हमारे पास 35,000 रुपीज का वैल्यू आ जाएगा, ठीक है। तो ये होगी हमारी थर्ड एंट्री बेटा। फोर्थ एंट्री की बात करते हैं। अब देखिए फोर्थ एंट्री क्या होगी यहाँ पर। अगले पॉइंट को अगर आप समझें, stock is found over valued by 4,000। तो यहाँ पर हमारे पास स्टॉक 4,000 रुपए ओवर वैल्यूड था, तो अब आप इसको कम करेंगे बेटा, तो इसको कम करना पड़ेगा। चलिए इसको देखेंगे। इसके अलावा अब provision for doubtful debt is to be created at 5% on sundry debtors. अब यहाँ पर देखो, अब आपको 5% का प्रोविजन भी बनाना है, जबकि यहाँ पर पहले से कोई प्रोविजन नहीं है। तो sundry debtors हमारे पास 60,000 रुपीज के हैं और 60,000 रुपीज का आपको 5% का प्रोविजन बनाना पड़ेगा।
एक तीसरा पॉइंट और देख लेते हैं, creditors were unrecorded to the extent of 1000। तो एक हज़ार रुपए के ऐसे Creditors हैं जिनको हमने अभी तक बुक्स में रिकॉर्ड नहीं किया था, तो अब हमें रिकॉर्ड करना पड़ेगा। ये हमारे ऊपर एक एडिशनल लायबिलिटी आ गई, तो ये भी हमारा लॉस हो गया। तो ये तीनों के तीनों जो पॉइंट्स हम लोगों ने पढ़े, ये तीनों के तीनों हमारे Revaluation में लॉस के रूप में आएंगे बेटा। तो चलिए इन तीनों को इकट्ठा एक ही एंट्री में लिखेंगे हम। तो यहाँ पर क्योंकि यह Revaluation का लॉस हो रहा है तो Revaluation Account को पहले आपको डेबिट करना पड़ेगा। तो revaluation account will be debited to, अब क्या क्या बढ़ रहा है बेटा और क्या क्या नुकसान हो रहा है आपको। सबसे पहले स्टॉक की बात करते हैं। स्टॉक, तो यहां पर जो स्टॉक है वो स्टॉक अकाउंट मेरा क्रेडिट हो रहा है बेटा 4000 रुपीज से, राइट। फिर हमारा पीडीडी अकाउंट आ जाएगा बेटा, provision for doubtful debtors account, जिसमें 3000 रुपीज की वैल्यू आ जाएगी। आप परसेंटेज को चेक कर लें अपने डेटर्स के साथ। फिर इसके बाद आ जाएगा Creditors। Creditors जिसको अभी तक हम लोगों ने रिकॉर्ड ही नहीं किया था, तो वो Creditors अकाउंट 1000 रुपीज का भी यहाँ पर अब रिकॉर्ड हो जाएगा, क्रेडिट हो जाएगा। इन सब का सम हो गया बेटा 8000 रुपीज। तो ये 8000 रुपीज का हमारा Revaluation का लॉस हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है, राइट। तो ये भी हमारी एक एंट्री हो गई। तो यहाँ पर हम लोगों ने ये चार Journal entries कर ली है बेटा अभी तक। अब आगे क्या करना है, अब आपको बहुत सिंपल सा काम क्या करना है, ये जो Revaluation का प्रॉफिट या लॉस हुआ, इनको जो भी नेट इफेक्ट आएगा, अगर प्रॉफिट होगा तो प्रॉफिट बढ़ जाएगा, अगर लॉस होगा तो लॉस बढ़ जाएगा। तो यहाँ पर देखेंगे हमारे पास क्या है। अगर मैं यहाँ देखूं तो Revaluation Account में हमारे पास यहाँ पर एक 35,000 रुपीज का प्रॉफिट है और 8,000 रुपीज का लॉस है। तो ओवरऑल मेरे पास क्या हो गया बेटा, ओवरऑल मेरे पास 27,000 रुपीज का प्रॉफिट हो रहा है। ओवरऑल मेरे पास 27,000 रुपीज का प्रॉफिट हो रहा है। तो हम इस प्रॉफिट को हम यहाँ पर एक Journal एंट्री में कन्वर्ट करेंगे। तो चलिए इसकी Journal एंट्री कर लेते हैं बेटा। तो ये जो फाइनल हमारी इसकी Journal एंट्री होनी है बेटा, उसमें जो कि फिफ्थ नंबर एंट्री है हमारी, Revaluation Account, Revaluation Account को आपको यहाँ पर डेबिट करना है 27,000 रुपीज से, जो कि इसका प्रॉफिट आ रहा है बेटा। और ये प्रॉफिट किस में बढ़ जाएगा कि हमारे ओल्ड Partners के ओल्ड रेशो में बढ़ जाएगा। तो A's capital account and B's capital account और बीज capital अकाउंट, और यहाँ पर जो इनका रेशियो था टू रेशियो वन था, तो 18,000 रुपीज का अमाउंट क्रेडिट हो जाएगा ए को और बी को मिल जाएंगे बेटा इसमें से 9,000 रुपीज। हो गया बेटा, ये होगी हमारी फाइनल एंट्री। तो यहाँ पर हम लोगों ने सारी Revaluation को देख करके सारी Journal entries को कर लिया है। अब नेक्स्ट स्टेप क्या है बेटा, नेक्स्ट स्टेप में अब हमें Revaluation Account को भी प्रेजेंट करना है। तो चलिए Revaluation Account भी बना लेते हैं। Revaluation Account, तो चलिए बेटा सबसे पहले यहाँ पर हमने ये जो Journal entries करी थी वही हमें हेल्प कर देंगे इस अब Revaluation Account को अपडेट करने में। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये दो Journal entries थी जहाँ पर हमें Revaluation Account में अपडेट करना है। तो Revaluation Account क्रेडिट होना है बेटा 35,000 रुपीज और किस किस अकाउंट से, प्लांट एंड मशीनरी और building. Plant and machinery 20,000, building 15,000। तो चलिए सबसे पहले इसको क्रेडिट कर देते हैं। तो यहाँ पर आ जाएगा प्लांट एंड मशीनरी, तो plant and machine account 20,000 rupees से, और building, सॉरी building अकाउंट, तो building अकाउंट से क्रेडिट हो जाएगा 15,000 रुपीज। एक तो ये हो गया बेटा। इसके अलावा हमने एक और एंट्री यहाँ पर करी थी जहां पर Revaluation Account डेबिट हुआ था, और Revaluation Account डेबिट हुआ था स्टॉक, पीडीडी और क्रेडिटर से 4, 3 एंड 1। तो चलिए इस एंट्री को भी यहाँ पर जल्दी से कर लेते हैं। तो हमारे पास एक तो था बेटा यहाँ पर स्टॉक अकाउंट, स्टॉक अकाउंट में हमें 4,000 रुपीज, इसके अलावा PDD provision for doubtful debtors account 3,000 rupees and creditors, creditors account से हमें 1000 रुपीज का लॉस हो रहा था, राइट। तो ये हमारे पास पूरा का पूरा Revaluation था, इसके अलावा कुछ भी नहीं था बेटा। तो बस अब हम इसको क्लोज कर सकते हैं आराम से। तो चलिए इसको क्लोज कर देते हैं। यहाँ पर अगर मैं टोटल देखूंगा तो यहाँ पर 35,000 रुपीज़ का टोटल आ रहा है बेटा, और ये 35,000 रुपीज़ का अगर आप बैलेंसिंग फिगर निकालेंगे तो यहाँ पर 27,000 रुपीज़ आ जाएगा, और ये वही अमाउंट है बेटा जो हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्ट्रीब्यूट किया हुआ है। तो हम इसी एंट्री को एक तरह से रिफ्लेक्ट कर रहे हैं यहाँ पर। तो ये हो जाएगा हमारे पास प्रॉफ-, प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूटेड, किस किस को बांटा हमने यहाँ पर बेटा, ए को और बी को। ए को जो अमाउंट गया था बेटा वो गया था 18,000 रुपीज़ का, और आपने बी को दिया था 9,000 रुपया। तो बस बच्चे ये हो गया हमारा Revaluation Account. चलिए अब नेक्स्ट हम लोग यहाँ पर प्रिपेयर करते हैं capital account. तो जल्दी जल्दी से आप भी मेरे साथ साथ capital account को प्रिपेयर करेंगे अपनी अपनी बुक्स में। तो यहाँ पर हम लोग capital account बनाएंगे बेटा। तो चलिए बेटा अब इसके अंदर सबसे पहले हमें यहाँ पर बैलेंसेस डालने हैं। तो बैलेंस ब्रॉट डाउन, ए का जो हमारे पास capital का बैलेंस दे रखा है वो दे रखा है 1,80,000 रुपीज का बेटा। इसी तरह से बी का बैलेंस दे रखा है 1,50,000 रुपीज। सी कितना लेकर के आ रहा है बेटा, देखिए तो कैश अकाउंट में हमारे पास सी से कितना है। तो ये सब चीजें आप अपनी Journal entry से देख सकते हैं बेटा, ये सब चीजें आपको Journal entry से नजर आ जाएंगी। सी आपका 1 लाख रुपीस का अमाउंट लेकर के आ रहा था कैश अकाउंट में, तो यहाँ पर 1 लाख रुपीस आ जाएगा।
तो ये हो गया हमारे पास एक एंट्री। इसके अलावा अब हमने पार्टनर को क्या क्या दिया, क्योंकि हम लोग Journal entry पे ही सारा वर्कआउट कर चुके हैं तो हमारे आसान हो जाएगा काम। तो सबसे पहले हमने सी का capital account डाल दिया। इसके बाद ए और बी को हमने goodwill दिया था बेटा, ये जो प्रीमियम फॉर goodwill आया था वो ए और बी को दिया था। तो अब यही एंट्री सब हमें यहाँ पर capital account में भी रिफ्लेक्ट करनी है, जिसमें ए और बी का अकाउंट को क्रेडिट करना है forty and twenty thousand rupees से। तो चलिए क्रेडिट कर देते हैं यहाँ पर प्रीमियम फॉर goodwill account से, जिसमें ए को कितना मिलेगा बेटा, ए को मिलेगा 40,000 रुपीस और बी को मिलना था 20,000 रुपीस। तो चलिए ये एक एंट्री हो गई हमारी। इसके अलावा इसके अलावा हमने यहाँ पर देखें तो यहाँ पर कहीं पर भी किसी भी capital में कोई अपडेशंस नहीं करे। तो चलिए नेक्स्ट लास्ट वाली Journal entry को भी एक बार चेक कर लेते हैं। लास्ट वाली Journal entry में अगर आप देखें तो यहाँ पर हमने revaluation का प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट किया था ए और बी के बीच में, तो यही चीज़ अब हमें यहाँ पे भी रिफ्लेक्ट करनी पड़ेगी। तो यहाँ पर ए को 18,000 रुपीज़ और बी को 9,000 रुपीज़ आपने पे करना है। तो चलिए उनका अकाउंट को हम लोग यहाँ पर क्रेडिट कर देते हैं Revaluation Account से। तो Revaluation Account को यहाँ पर मेंशन करेंगे, जिसमें 18,000 रुपीज़ ए के अकाउंट में क्रेडिट करना था और 9,000 रुपीज़ क्रेडिट करना था बेटा बी के अकाउंट में। बस बच्चे ये हो गया हमारा सारी के सारी capital account से रिलेटेड अपडेशंस। इसके अलावा आप सारी Journal entries को चेक कर चुके हो और कुछ भी आपने यहाँ पर अलग से नहीं किया है। तो बस आपका capital account भी रेडी हो गया। अब हम लोग इसको जल्दी से टोटल कर लेते हैं बेटा। तो यहाँ पर जब आप इसको टोटल करेंगे तो इसका टोटल आ जाएगा 2,38,000 रुपीज़, 1,79,000 रुपीज़ और 1 लाख। यही बैलेंसेस अब हमारे क्लोजिंग बैलेंसेस बन जाएंगे बेटा। तो यहाँ पर आ जाएगा 2,38,000, 1,79,000 एंड 1 लाख। यही हमारा बैलेंस हो गया 2,38,000, 1,79,000 एंड 1 लाख। इसको हम लोग लिख देंगे Balance Sheet. तो इस तरह से बच्चे आप लोगों ने अपना capital account भी फाइनल कर लिया। अब लास्ट जो स्टेप हमारा बचा है इसमें वो है Balance Sheet का। तो चलिए Balance Sheet बनाते हैं यहाँ पर। जल्दी से आप लोग भी Balance Sheet का फॉर्मेट मेरे साथ साथ बना लीजिए। तो चलिए बेटा स्टार्ट करते हैं अपनी Balance Sheet के साथ। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर capital accounts की बात कर लेते हैं। तो capital accounts में हमारे पास कितने Partners हैं? देयर आर 3 Partners. तो ए, बी और सी, ये तीनों Partners का हमारे पास यहाँ पर हमने अपने capital account में ये बैलेंसेस निकाला हुआ है बेटा। तो हमें एज इट इज यहाँ पर ये बैलेंसेस लिख लेना है। तो ये हो गया 2,38,000, बी का बैलेंस है 1,79,000 और सी का बैलेंस है 1 लाख।
तो कुल मिलाकर के जो हमारे पास अब capital हो गया बेटा वो हो गया five lakh seventeen thousand rupees का। तो ये हो गया हमारे पास capital. इसके अलावा देखें, अब देखिए, अब हमारे पास ये जो Balance Sheet दे रखी है बेटा पहले से, ये जो Balance Sheet हमें अब दे रखी है, इसमें बिल्स पेबल, Creditors और आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस, ये तीन आइटम्स दे रखे हैं। इसमें आपको याद होगा कि हमने सिर्फ Creditors की ही एक एडजस्टमेंट करी थी जिसमें वन थाउजेंड रुपीज़ से हमारे Creditors बढ़े थे, बाकी बिल्स पेबल और आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस का कोई भी हमारे पास एडजस्टमेंट नहीं था। तो हम लोग इनको दोनों को एज इट इज उतार देंगे और यहाँ पर वन थाउजेंड रुपीज़ को ऐड कर देंगे, तो ये हमारा लाइबिलिटी साइड का पोर्शन पूरा हो जाएगा। तो चलिए लिख लेते हैं जल्दी से इसको। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर लिखा हुआ है बेटा बिल्स पेबल, तो बिल्स पेबल को यहाँ पर डाल देंगे, बिल्स पेबल, और बिल्स पेबल की जो वैल्यू है वो टेन थाउजेंड रुपीज़ की, इसमें कोई चेंज नहीं होगा, एज इट इज आ जाएगा। Creditors, Creditors की वैल्यू जो हमें गिवन है फिफ्टी एट थाउजेंड है, लेकिन इसमें वन थाउजेंड रुपीज़ हमें ऐड कर दिया था, तो फिफ्टी नाइन थाउजेंड रुपीज़ के अब Creditors हो गए, हमारी लाइबिलिटी एक हज़ार रुपये से बढ़ गई थी बेटा। और है हमारे पास आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस हैं बेटा टू थाउजेंड रुपीज़ के, तो वो एज इट इज़ यहाँ पर आ जाएंगे। बस बच्चे लाइबिलिटी साइड हमने लोगों ने पूरी लिख ली है। चलिए अब एसेट साइड पर बात करते हैं। एसेट साइड में हमारे पास सबसे पहले दिया हुआ है कैश इन हैंड टेन थाउजेंड रुपीज। इसके अलावा बेटा हमारे पास यहाँ पर कैश एट बैंक है फोर्टी थाउजेंड रुपीज का, sundry debtors हैं, स्टॉक है, प्लांट है और building है। हमें ये सारी की सारी आइटम्स अपने एसेट साइड पर लिखनी है और इसमें जो जो एडजस्टमेंट थी उन एडजस्टमेंट को हम लोग यहाँ पर Revaluation Account से देख करके ठीक करेंगे। तो चलिए एक एक करके लिखना शुरू करते हैं। तो चलिए सबसे पहला जो हमारी Balance Sheet में कंपोनेंट दिखा बेटा वो कैश इन हैंड है। तो कैश इन हैंड में अभी हमारा कोई भी चेंज नहीं हुआ है, तो वो टेन थाउजेंड रुपीज़ है, तो वो टेन थाउजेंड का टेन थाउजेंड ही रहेगा। इसके अलावा हमारे पास है cash at bank. Cash at bank में हमने कुछ चेंजेस किए हैं बेटा। देखिए इसका जो ओरिजिनल है वो फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ का बैलेंस दे रखा था, प्लस हमने अब यहाँ पे जो नया partner आया था उससे, उससे हमने इस बैंक अकाउंट की एंट्री करी थी जिसमें one lakh sixty thousand rupees receive किया बेटा। तो इस वन लाख सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ को आपको यहाँ पर ऐड करना है, तो वन लाख सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ को आपने यहाँ पर ऐड करना है, तो कुल मिलाकर के टू लाख रुपीज़ का आपके पास यहाँ पर बैंक में बैलेंस हो जाएगा बेटा। तो दो लाख रुपए का बैंक बैलेंस हो गया। अब आगे देखते हैं, आगे हमारे पास sundry debtors. ये जो debtors हैं बेटा इनमें भी हमारा कुछ चेंज होना होगा। तो debtors में जो अभी हमारे पास वैल्यू गिवन है वो सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ की गिवन है। इस सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ में से आपको लेस करना पड़ेगा जो भी आपने प्रोविजन बनाया था बेटा। अब देखिए प्रोविजन कितने का बना था उसकी भी हम लोगों ने यहाँ पर एंट्री कर रखी है। तो यहाँ पर थ्री थाउजेंड रुपीज़ का हमारे पास प्रोविजन बना था, तो यहाँ पर आप थ्री थाउजेंड रुपीज़ लेस कर देंगे तो आपके पास जो sundry debtors का नेट आ जाएगा वो आ जाएगा फिफ्टी सेवन थाउजेंड रुपीज़। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है बच्चे स्टॉक। स्टॉक में भी हमारा एक एडजस्टमेंट था, फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ का हमारे पास स्टॉक गिवन था बेटा, जिसमें आपको यहाँ पर 4000 रुपीज़ का लॉस हुआ था, तो यहाँ पर 4000 रुपीज़ आपने ओवर वैल्यू कर रखा था, तो इसका मतलब अब आपके पास जो स्टॉक बच गया वो बच गया 36,000 रुपीज़ का। तो 36,000 रुपीज़ के स्टॉक के बाद प्लांट की बारी आती है बच्चे, प्लांट। तो देखिए प्लांट में क्या आएगा, प्लांट की जो ओरिजिनल वैल्यू है हमारे पास वो 1 लाख रुपीज़ है, 1 लाख, और हमने Revaluation Account में प्लांट एंड मशीनरी को, देखिए प्लांट को हमने 20,000 रुपीज़ से इंक्रीज किया हुआ है, तो यहाँ पर ये इंक्रीज हो जाएगा 20,000 रुपीज़ से, तो इसका मतलब 1,20,000 रुपीज़ हमारी प्लांट की वैल्यू हो जाएगी, अपडेट होगी इस Balance Sheet में। लास्ट है बेटा हमारे पास building account, और building में, building में जो हमारे पास बैलेंस है बेटा वो है 1,50,000 रुपीज़ का, 1,50,000 रुपीज़ प्लस इसमें हमें यहाँ पर 15,000 रुपीज़ का फ़ायदा हुआ था 10%, तो 15,000 रुपीज़ हमने यहाँ पर ऐड कर दिया, तो ये हो गया 1,65,000 रुपीज़। 1,65,000 रुपीज़ की हमारे पास अब building की वैल्यू बढ़ गई बच्चे। चलिए अब सब कुछ हम लोगों ने ऑलरेडी ले लिया है बेटा Balance Sheet में, जितने भी कंपोनेंट्स हमारे पास क्वेश्चन में गिवन थे या एडजस्टमेंट्स गिवन थी उन सबको कंसीडर करके हम लोगों ने अपनी Balance Sheet को फाइनल कर लिया है। अब हमें इसको टोटल करना है बेटा, तो चलिए अब इसका जल्दी जल्दी से टोटल कर लेते हैं और देखते हैं कि हमारी Balance Sheet मैच होगी नहीं होगी। तो यहाँ पर अगर आप इसको टोटल करेंगे तो बेटा आपके पास जो टोटल आ रहा है वो 5,88,000 रुपीस आएगा और यहाँ पर भी 5,88,000 रुपीस का ही टोटल आ रहा है। आप चाहो तो इसको चेक कर सकते हो बेटा। तो चलिए ये हो गया बच्चे हमारे इस क्वेश्चन का एंड। हमें यहाँ पर जो जो चीज़ें बोली थी हम लोगों ने यहाँ पर प्रेजेंट कर दिया है। आपको ये जो Journal entries करनी है बेटा एक प्रॉपर फॉर्मेट में करनी है Journal entries के साथ ही साथ Revaluation Account हम लोगों ने बनाया, capital account बनाया और यहाँ पर ये Balance Sheet बन गई। तो बस बच्चे इस video में हम लोग इसी क्वेश्चन को समझेंगे, नेक्स्ट video में अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। Thank you very much.